हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो आज की बड़ी खबर है mukhya sevika के रिजल्ट के बारे में। mukhya sevika रिजल्ट तिथि घोषित हो चुकी है। डीपीएसटी के लिए कितने गुना बुलाई जाएंगी, आज की वीडियो हम सब डिस्कस करेंगे। तो mukhya sevika की रिजल्ट तिथि 25 नवंबर को सुनी जा रही है। इसके लिए आप पहले ही अपने डॉक्यूमेंट वगैरह तैयार कर लें ताकि बाद में आपको पछताना ना पड़े। कुछ डॉक्यूमेंट 15 से 20 दिन लग जाते हैं बनने में, इसीलिए आप अभी से सतर्क हो जाइए। जो डॉक्यूमेंट आपके पास नहीं है उसको प्रिपेयर करा लीजिए। कल एक बड़ा फैसला कोर्ट से आ चुका है। कोर्ट ने जो वो रिक्तियाँ थी 126 उनको कैटेगरी वाइज डिवाइस कर दिया है। अब बारी है हमारे रिजल्ट की। तो रिजल्ट हमारा बहुत ही जल्द देखने को मिलने वाला है। 25 नवंबर तक हमारा रिजल्ट आ जाएगा। उसके बाद तुरंत D B D S, D B P S T के लिए एक मेरिट बना दी जाएगी। जिन जिन को बुलाना है उनके लिए अपने डॉक्यूमेंट वगैरह तैयार करके रख लेने चाहिए। अब बात कर लेते हैं कट ऑफ के ऊपर। कट ऑफ को लेके कोई भी चिंतित ना हो, क्योंकि कट ऑफ इसकी बहुत ही कम रहने वाली है, इवन 50 से कम रहने वाली है सभी कैटेगरी की। और जो S T S C category है उनकी तो और भी ज़्यादा कम रहने वाली है, 40 के समथिंग। तो कोई कट ऑफ को लेके कोई भी बिल्कुल टेंशन ना लो, क्योंकि कट ऑफ इसलिए कम जाने की संभावना है क्योंकि इसी में जो कैंडिडेट थे बहुत कम फॉर्म में अप्लाई किया था, उससे भी कम बैठे थे। 34-35 हज़ार कैंडिडेट बैठे हैं, उसमें से हर किसी के नंबर तो हाई नहीं हो सकते, कुछ ही पंद्रह, दस पंद्रह लोगों के नंबर 50 के समथिंग है, तो इसमें ज़्यादा कट ऑफ जाने वाली नहीं है। 8000 लोगों को तो वहाँ पे डॉक्यूमेंट के लिए बुलाया जाएगा। तो आप बिल्कुल भी चिंतित ना होइए, आपके जितने भी नंबर हैं सही हैं। आप डीवी के लिए सभी लोग डीवी के लिए एलिजिबल हैं। तो चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर अपडेट आपके पास तक पहुंच सके। Thank you.